जय श्री कृष्ण। आज का विषय है श्री कृष्ण और उद्धव के बीच संवाद। इसी संवाद को उद्धव गीता के नाम से जाना जाता है। बचपन से ही उद्धव सारथी के रूप में श्री कृष्ण की सेवा में रहे, किंतु उन्होंने श्री कृष्ण से कभी कोई इच्छा नहीं जताई, न कोई वरदान मांगा। जब कृष्ण अपने अवतार काल को पूर्ण करके अपने धाम को जाने लगे, तब उन्होंने उद्धव को अपने पास बुलाया और कहा, प्रिय उद्धव, मेरे इस अवतार काल में अनेक लोगों ने मुझसे वरदान प्राप्त किए थे, किंतु तुमने कभी कुछ नहीं मांगा। अब इस समय कुछ मांगो, मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। तुम्हारा कुछ भला करके मुझे भी संतुष्टि होगी। उद्धव ने इसके बाद भी स्वयं के लिए कुछ नहीं मांगा। वे केवल अपने मन की उन शंकाओं का समाधान चाहते थे जो उनके मन में कृष्ण की शिक्षाओं और उनके कार्य को देखकर उठ रही थी। उन्होंने श्री कृष्ण से पूछा, भगवान, महाभारत के घटनाक्रम में अनेक बातें मैं समझ नहीं पाया। आपके उपदेश कुछ अलग रहे, जबकि आपका व्यक्तिगत जीवन कुछ अलग तरह का दिखता रहा। क्या आप मुझे उनका कारण समझाकर मेरी ज्ञान पिपासा को शांत करेंगे? श्री कृष्ण बोले, उद्धव, मैंने कुरुक्षेत्र के मैदान में अर्जुन से जो कुछ कहा था वह भगवत गीता थी। आज जो कुछ तुम जानना चाहोगे और उसका मैं जो उत्तर दूंगा वह उद्धव गीता के रूप में जानी जाएगी। इसी कारण मैंने तुम्हें यह अवसर दिया है, तुम बेझिझक पूछो। उद्धव ने पूछना शुरू किया, हे कृष्ण, सबसे पहले मुझे ये बताओ कि सच्चा मित्र कौन होता है? कृष्ण ने कहा, सच्चा मित्र वह है जो आवश्यकता पड़ने पर मित्र की बिना मांगे सहायता करे। इस पर उद्धव ने कहा, कृष्ण, आप पांडवों के आत्मीय प्रिय मित्र थे। आपदा बांधव के रूप में, अर्थात मुसीबत में सहायता करने वाले के रूप में उन्होंने सदा आप पर पूरा भरोसा किया और यह बात आप भी जानते हैं।
और हे कृष्ण, आप महान ज्ञानी हैं। आप भूत, वर्तमान और भविष्य के ज्ञाता भी हैं। किंतु सच्चे मित्र की जो परिभाषा आपने अभी दी है, क्या आपको नहीं लगता कि आपने उस परिभाषा के अनुसार आपने स्वयं ने ही कार्य नहीं किया? आपने धर्मराज युधिष्ठिर को द्यूत क्रीड़ा अर्थात जुआ खेलने से रोका क्यों नहीं? चलो ठीक है कि आपने उन्हें नहीं रोका, लेकिन आप भाग्य को तो धर्मराज युधिष्ठिर के पक्ष में मोड़ ही सकते थे। और अगर आप चाहते तो युधिष्ठिर जीत भी सकते थे। आप कम से कम उन्हें धन, राज्य और यहाँ तक कि खुद को हारने के बाद तो रोक ही सकते थे। इसके बाद जब उन्होंने अपने भाइयों को दाव पर लगाना शुरू किया, तब तो आप सभा कक्ष में आ सकते थे। आपने वह भी नहीं किया। उसके बाद जब दुर्योधन ने पांडवों को सदैव अच्छी किस्मत वाला बताते हुए द्रौपदी को दाव पर लगाने के लिए प्रेरित किया और जीतने पर हारा हुआ सब कुछ वापस देने का लालच दिया, कम से कम तब तो आपको हस्तक्षेप करना ही चाहिए था। अपने दिव्य शक्ति के द्वारा आप पासे के अंक धर्मराज के अनुकूल कर सकते थे। इसके स्थान पर आपने तब हस्तक्षेप किया जब द्रौपदी लगभग अपना शील खो रही थी। तब आपने उसे वस्त्र देकर द्रौपदी के शील को बचाने का दावा किया। लेकिन आप ये दावा भी कैसे कर सकते हैं कृष्ण? दुशासन उसे यानी द्रौपदी को भरी सभा में लाता है और इतने सारे लोगों के सामने निर्वस्त्र करने के लिए छोड़ देता है। ऐसे में एक महिला का शील क्या बचा? आपने क्या बचाया कृष्ण? क्या बचाया? अगर आपने संकट के समय में ही अपनों की सहायता नहीं की तो आपको आपदा बांधव कैसे कहा जा सकता है? बताइए, आपने संकट के समय में सहायता नहीं की तो क्या फ़ायदा? क्या यही धर्म है? इन प्रश्नों को पूछते पूछते उद्धव का गला रुंध गया और उनकी आंखों में आंसू बहने लगे। भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराते हुए बोले, प्रिय उद्धव, यह सृष्टि का नियम है कि विवेकवान व्यक्ति ही जीतता है। उस समय दुर्योधन के पास में विवेक था और धर्मराज युधिष्ठिर के पास में विवेक नहीं था। यही कारण रहा कि धर्मराज पराजित हुए।
उद्धव को हैरान परेशान देखकर कृष्ण आगे बोले, दुर्योधन के पास जुआ खेलने के लिए पैसा और धन तो बहुत था, लेकिन उसे पासों का खेल खेलना नहीं आता था। इसलिए उसने अपने मामा शकुनी का द्यूत क्रीड़ा के लिए उपयोग किया, जुए के पासे फेंकने के लिए प्रयोग किया। यही विवेक है। धर्मराज भी इसी प्रकार सोच सकते थे और अपने चचेरे भाई से यह तो कह ही सकते थे कि मेरी तरफ से कृष्ण खेलेंगे। जरा विचार करके देखो कि अगर शकुनी और मैं खेलते तो कौन जीतता? पासे के अंक उसके अनुसार आते या मेरे अनुसार? चलो इस बात को भी जाने दो। उन्होंने मुझे खेल में शामिल नहीं किया, इसके लिए उन्हें माफ़ किया जा सकता है। लेकिन उन्होंने विवेक शून्यता से एक और बड़ी गलती की, और वह यह है कि उन्होंने मुझसे प्रार्थना में बांध लिया। प्रार्थना की कि मैं तब तक सभा कक्ष में ना आऊं जब तक कि मुझे बुलाया नहीं जाए, क्योंकि वे अपने दुर्भाग्य का खेल मुझसे छुपकर खेलना चाहते थे। वे नहीं चाहते थे कि मुझे पता चले कि वे जुआ खेल रहे हैं। इस प्रकार उन्होंने मुझे अपनी प्रार्थना से बांध लिया। मुझे सभा कक्ष में आने तक की अनुमति नहीं थी। इसके बाद भी मैं कक्ष के बाहर प्रतीक्षा करता रहा कि कब कोई मुझे बुलाता है और मैं अंदर जाऊं। भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव सब मुझे भूल गए, बस अपने भाग्य और दुर्योधन को कोसते रहे। अपने भाई के आदेश पर जब दुशासन द्रौपदी को बाल पकड़कर घसीटता हुआ सभा कक्ष में लाया, द्रौपदी भी अपनी सामर्थ्य के अनुसार जूझती रही। तब भी उसने मुझे नहीं पुकारा। उसकी बुद्धि तो तब जागृत हुई जब दुशासन ने उसे निर्वस्त्र करना प्रारंभ कर दिया। तब उसने स्वयं पर निर्भरता छोड़कर हरि हरि अभयम कृष्णा अभयम की गुहार लगाई। तब मुझे उसके शील की रक्षा का अवसर मिला। जैसे ही उसने मुझे पुकारा, मैं अविलंब पहुंच गया। अब इस स्थिति में मेरी गलती बताओ। उद्धव बोले, हे माधव, आपका स्पष्टीकरण प्रभावशाली अवश्य है, किंतु मुझे पूर्ण संतुष्टि नहीं हुई। क्या मैं एक और प्रश्न पूछ सकता हूँ?
कृष्ण की अनुमति से उद्धव ने पूछा, इसका अर्थ यह हुआ कि आप तभी आओगे जब आपको बुलाया जाएगा। क्या संकट से घिरे अपने भक्त की मदद करने आपको स्वतः नहीं आना चाहिए? क्या यह आपका कर्तव्य नहीं है? कृष्ण मुस्कुराए, उद्धव, इस सृष्टि में हरेक का जीवन उसके स्वयं के कर्मफल के आधार पर संचालित होता है। न तो मैं इसे चलाता हूँ और न ही इसमें कोई हस्तक्षेप करता हूँ। मैं केवल एक साक्षी हूँ। मैं सदैव तुम्हारे नज़दीक रहकर जो कुछ हो रहा है उसे देखता हूँ। यही ईश्वर का धर्म है। उद्धव ने कहा, वाह वाह, बहुत अच्छा कृष्ण। तो इसका अर्थ यह हुआ कि आप हमारे नज़दीक खड़े रहकर हमारे सभी दुष्कर्मों का निरीक्षण करते रहेंगे। हम पाप पर पाप करते रहेंगे और आप हमें साक्षी बनकर देखते रहेंगे। क्या आप चाहते हैं कि हम भूल पर भूल करते रहें, पाप की गठरी बांधते रहें और उसका फल भुगतते रहें? उल्हाना देते हुए उद्धव ने पूछा। तब कृष्ण बोले, उद्धव, तुम शब्दों के गहरे अर्थ को समझो। जब तुम समझकर अनुभव कर लोगे कि मैं तुम्हारे नज़दीक साक्षी के रूप में हर हर पल हूँ, तो क्या तुम कुछ भी गलत या बुरा कर सकोगे? तुम निश्चित रूप से कुछ भी बुरा नहीं कर सकोगे। लेकिन जब तुम ये भूल जाते हो और ये समझने लगते हो कि मुझसे छुपकर कुछ भी कर सकते हो, तभी तुम मुसीबत में फंसते हो। धर्मराज को यह ज्ञान था कि वह मेरी जानकारी के बिना जुआ खेल सकता है। अगर उसने ये समझ लिया होता कि मैं प्रत्येक के साथ हर समय साक्षी के रूप में उपस्थित होता हूँ, तो खेल का कुछ और ही रूप होता। भक्ति से अभिभूत मंत्र मुग्ध होकर उद्धव बोले, प्रभु, कितना गहरा दर्शन आपने दिया, कितना महान सत्य है। प्रार्थना और पूजा पाठ करके ईश्वर को अपनी सहायता के लिए बुलाना तो केवल हमारी भावना और विश्वास है, परंतु जैसे ही हम ये विश्वास करना शुरू कर देते हैं कि ईश्वर के बिना तो पत्ता भी नहीं हिल सकता, तो हमें साक्षी के रूप में उनकी यानी ईश्वर की उपस्थिति का अनुभव होने लग जाता है। परेशानी केवल तब होती है जब हम उसे भूलकर हम दुनियादारी में डूब जाते हैं।
यह थी उद्धव गीता। इस उद्धव गीता की संक्षेप में शिक्षा इस प्रकार है। पहली शिक्षा, सच्चा मित्र वह होता है जो आवश्यकता के समय अपने मित्र की सहायता करे और उसे विपत्ति से बचाए। दूसरी शिक्षा, विवेकवान व्यक्ति ही जीतता है और अविवेकी हारता है। तीसरी शिक्षा, इस सृष्टि में प्रत्येक व्यक्ति का जीवन उसके स्वयं के कर्म और कर्म फल के आधार पर संचालित होता है। चौथी शिक्षा, ईश्वर उसकी सहायता करता है जो ईश्वर में आस्था और विश्वास रखता है और हमेशा अपने समीप ईश्वर की उपस्थिति का अनुभव करता है। जय श्री कृष्ण।